हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, आज का यह वीडियो सैनिक स्कूल और नवोदय विद्यालय की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में बताऊंगा कि अंतिम पंद्रह दिनों में आपको क्या स्ट्रेटजी फॉलो करना है, किस तरीके से तैयारी करना है। ठीक है, जो बच्चे भी नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे हैं, अपने दोस्तों भाई बंधु सभी को ये लिंक शेयर कर दें ताकि बहुत ही अच्छे ढंग से बच्चे वीडियो को देख पाएं, सही समय पर उन्हें सही गाइडेंस मिले और लास्ट पंद्रह दिनों में वो अच्छे से तैयारी कर पाएं। क्योंकि बच्चे बहुत अच्छे से तैयारी तो कर लेते हैं, लेकिन लास्ट के पंद्रह दिनों में या तो उनको टेंशन हो जाती है exam नज़दीक है, या कौन सा क्वेश्चन पढ़ें कौन सा क्वेश्चन छोड़ें, ये टेंशन हो जाती है। तो क्या क्या चीज़ें आपको फॉलो करनी है और क्या बिल्कुल नहीं करनी, ये पूरा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो स्टार्टिंग से लास्ट तक आपको पूरा वीडियो देखना है। बहुत ही अच्छे से मैं आपको बेसिक से चीज़ें समझाऊंगा और आपको वही चीज़ फॉलो करना है, आपको जरूर सफलता मिलेगी। ठीक है ना। चलिए वीडियो को आप सभी लाइक कर दीजिए, सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि वो पूरी जानकारी बहुत अच्छे से जान सकें। ठीक है, चलिए पहले हम बात करते हैं नवोदय विद्यालय की। किसकी? नवोदय विद्यालय। नवोदय विद्यालय का exam कब होने वाला है बताइए मुझे। नवोदय विद्यालय का exam होने वाला है 20 जनवरी को। ठीक है, और आज क्या है, आज कितनी तारीख है? आज 5 जनवरी, मतलब 15 दिन राइट बचे हुए हैं आपके पास। ठीक है, तो आपको किस तरीके से तैयारी करनी है, किस तरीके से रिवीजन करना है। देखिए, जो बच्चे सीरियस तैयारी कर रहे हैं तो लगभग उन्होंने एक बार सिलेबस लगभग कंप्लीट कर लिया होगा। मैथ्स की बात करें, मेंटल एबिलिटी की बात करें, या फिर आप बात करें लैंग्वेज के अंतर्गत हिंदी और इंग्लिश की, एक बार कंप्लीट कर लिया होगा। अब लास्ट समय में क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, उनको दिक्कत आ रही हो तो सबसे पहली सलाह है मेरी, सबसे पहली सलाह, सलाह नंबर वन, पीवाईक्यू देखिए। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की अब किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक है, हम लोग क्या होते हैं, बहुत ज्यादा अच्छे से हार्ड क्वेश्चन कर लेते हैं, सिंपल क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, जबकि exam में कभी-कभी सिंपल से क्वेश्चन पूछ लेते हैं और आप ज्यादा दिमाग लगाने लगते हैं कि पेपर तो हार्ड आया होगा, तो उस चक्कर में आप गलती कर देते हैं। ठीक है ना, तो आपको पीवाईक्यू देखना है, और पीवाईक्यू से भी जरूरी है क्योंकि सिलेबस चेंज हुआ है अभी 2024 वाले exam में, तो 4 नवंबर का जो पेपर था, ठीक है, उससे आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके से आपका पेपर आएगा। 4 नवंबर वाला जो पेपर हुआ था उसको आपको जरूर देखना है। ठीक है, 4 नवंबर वाला पेपर आपको जरूर देखना है। अब ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। अब देखिए, अब लास्ट समय में आपको हार्ड क्वेश्चन की तरफ नहीं भागना है। ठीक है, हार्ड क्वेश्चन एकदम ज्यादा, जो बहुत ज्यादा हार्ड हो उसको छोड़ दीजिए। ठीक है, जो सिंपल से अगर आपके जो भी चैप्टर की बात करूं वो क्लियर है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए, वो अपने आप कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्योंकि लास्ट समय में आप किसी एक चैप्टर को करने जाएं तो लगभग 5 दिन का समय लग रहा है आपको, हार्ड क्वेश्चंस भी कर रहे हैं पूरा, तो उसमें आपका समय जाएगा। इससे अच्छा आप क्या कीजिए, अगर आपका बेसिक क्लियर है, मैं अभी बार बार बोल रहा हूं, अगर आपका बेसिक क्लियर है उस चैप्टर से रिलेटेड तो आप उसके क्वेश्चंस करते जाइए और जो आपका सॉल्यूशन हो रहा है, जिस तरीके से आप सॉल्व करें उससे सीखते जाइए, तो इस प्रकार से चीजें क्लियर हो जाएंगी। और पीवाईक्यू में अगर उससे रिलेटेड क्वेश्चन आए हो तो जरूर से जरूर उसको सॉल्व कीजिए। पीवाईक्यू आप लगाइए पिछले पांच साल के, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन की तैयारी करनी है। और पीवाईक्यू जो क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम आपके लिए ले आएंगे, चाहे हम बात करें नवोदय विद्यालय या फिर सैनिक स्कूल की। चलिए ये हो गया, ठीक है, हार्ड, ठीक है, ठीक है, वेरी हार्ड जो क्वेश्चन रहेंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन रहेंगे, उसको लास्ट समय में आपको नहीं करना है, ये मैं आपको सलाह दे रहा हूँ, क्योंकि जो क्वेश्चन पेपर होगा उसका लेवल उतना हार्ड नहीं होगा जितना हम सोचते हैं, ठीक है। और बिल्कुल आपको टेंशन तो लेना ही नहीं लास्ट समय में कि क्या छोड़ें क्या पढ़ें, ठीक है। कुछ चीजें मैंने बताया, जैसे एकदम हार्ड क्वेश्चन है उसको छोड़ दीजिए। अगर आपको और ऐसा लग रहा है कि हम ये भी पढ़ लें, अभी जितना सिलेबस हरित है उसी के अनुसार पढ़ते चलिए, सिंपल क्वेश्चन भी कीजिए, मीडियम क्वेश्चन भी कीजिए, और ज्यादा से ज्यादा आपको मॉडल पेपर और मॉक टेस्ट लगाना है, ठीक है। मॉक टेस्ट और मॉडल पेपर में बिल्कुल same to same pattern follow होता है, जिस तरीके से आपके exam में प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब 40 क्वेश्चन होंगे मेंटल एबिलिटी, 20 मैथ्स के और 20 लैंग्वेज के, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट, ठीक है, ये चीजें याद रखिए, टाइम मैनेजमेंट, ठीक है, टाइम मैनेजमेंट यानी कि आप देखिए आपका exam जो टाइमिंग, जिस टाइम पे भी आपका exam, ठीक है, उसी टाइम पे ट्राई कीजिए मॉडल पेपर मॉक टेस्ट आप सॉल्व करें, ठीक है। और दो घंटे का आपको समय मिलता है तो दो घंटे का ट्राई कीजिए कि आप एक घंटा तीस मिनट यानी डेढ़ घंटे से एक घंटे पचास मिनट के बीच में पेपर को कंप्लीट कर लें। एकदम ज्यादा आपको जल्दीबाजी भी नहीं करना है और एकदम ज्यादा फिर आपको क्या लेट भी नहीं करना है, तो दोनों सब चीजें मेंटेन करने। अब मेंटेन कैसे होगा कि जो लास्ट के पंद्रह दिन एक महीने में जो आप स्ट्रेटेजी फॉलो करेंगे, ठीक है, कि किस तरीके से आप मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, किस तरीके से मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे हैं, किसको कितना समय दे रहे हैं, वो तो आप डिसाइड करेंगे ना, क्योंकि लास्ट समय में आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। लास्ट समय में आप क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस की, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हमको ऐसा करना है। और जो बच्चे केवल और केवल पढ़ के जा रहे हैं, मॉक टेस्ट मॉडल पेपर नहीं लगा रहे हैं, उसको लास्ट में टाइम मैनेजमेंट की दिक्कत जरूर आती है, क्योंकि क्या होते हैं बच्चे कभी धीरे सॉल्व करने लगते हैं, कभी तेज करने लगते हैं, उस चक्कर में गड़बड़ी हो जाती है। तो उनको ये चीज टाइम को मैनेज करके चलना है और नए नए क्वेश्चन सॉल्व करना है, क्योंकि मॉक टेस्ट मॉडल पेपर में आपको नए तरीके के क्वेश्चंस मिलेंगे, हर चैप्टर से रिलेटेड अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस मिलेंगे। टाइम मैनेजमेंट किस सब्जेक्ट में वीक है, देखिए आप मॉक टेस्ट मॉडल पेपर से आपको क्या मदद मिलेगी कि आप किस सब्जेक्ट में वीक हैं, किसमें स्ट्रांग है आपको पता चलेगा। जिसमें स्ट्रांग है उसमें केवल नॉर्मल रिवाइज कीजिए, थोड़ा जिसमें वीक है उसमें और थोड़ा मेहनत कर सकते हैं। लास्ट में अभी तो इतना समय है कि आपको जैसे कि पता चल जाए लैंग्वेज में आपको विलोम शब्द, पर्यायवाची या या कुछ दिक्कत आ रही है तो आप उससे रिलेटेड उसको पढ़ के अभी भी कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। एकदम ज्यादा हार्ड चीजों के पीछे आपको नहीं भागना है कि हार्ड क्वेश्चन है चलो इसको हम सॉल्व करेंगे पूरा एक दिन लग जाए, इतना नहीं, ठीक है ना। आपको जिस तरीके से डेली क्लासेस मिलेंगी, क्वेश्चंस कराए जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे पीवाईक्यू, उसको सॉल्व करते हुए चलना है और अच्छे बेहतरीन ढंग से तैयारी करनी है, ठीक है। चलिए और देखें, अगर आपको हम बात करें कि लास्ट के सात दिन, अब जैसे कि अभी तो ये पंद्रह दिन हो गए, अब सात दिन में आपको क्या करना है, ये सात दिन बचे हुए हैं, तो मेरी सलाह है आप सभी स्कूल जाना बंद कर दीजिएगा। अगर आपके exam वगैरह हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो जाइए, लेकिन लास्ट के सात दिन, ठीक है, सात दिनों में आप स्कूल जाना बंद कर दीजिएगा, क्योंकि आपका लक्ष्य है नवोदय विद्यालय में जाना, तो लास्ट के सात दिन आपको और मेहनत से अच्छे से तैयारी करनी होगी। आपको किस तरीके से ओएमआर सीट भरना है, ये सब चीजें बहुत अच्छे ढंग से बता दी जाएंगी, ठीक है ना। तो सात दिन में अगर एकदम ज्यादा इंपॉर्टेंट ना exam हो तो जाना ही पड़ेगा, या कुछ इंपॉर्टेंट हो जाना ही पड़ेगा, नहीं हो तो आप नहीं जाइएगा। लास्ट के सात दिन अच्छे से मेहनत कीजिएगा, कि ठीक है, वो सात दिन आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। नॉर्मल आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, कुछ चीजें नहीं हो रही तो उसको टेंशन मत लीजिए, बस आगे बढ़ते जाइए, बढ़ते जाइए, नए नए प्रकार के क्वेश्चन कीजिए। देखिए exam हॉल में आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है ना। जिस चीज में आपको लग रहा है जिसमें कमजोर हो तो आप पता चलेगा, मॉक टेस्ट देंगे तो बाकी बच्चों के कंपैरिजन में आपकी रैंक क्या है, उससे डिसाइड होगा कि अगर आपको और मेहनत करने की जरूरत है या आप जिस तरीके से जो पैटर्न फॉलो कर रहे हैं बिल्कुल सही है, ठीक है। तो लास्ट के सात दिनों में खेलना कूदना भी बंद कर दीजिए। देखिए अभी पंद्रह दिन बचे हुए हैं तो थोड़ा खेलना कूदना कम कर दीजिए, जैसे ही exam दे के आएंगे फिर खेलना चालू कर दीजिएगा, ठीक है। नॉर्मल जो रूटीन था उसमें अभी खेलना कूदना कम कर दीजिए, उस समय को आप पढ़ाई में दीजिए, ठीक है ना, उस समय को आपको पढ़ाई में देना है। तो सब्जेक्ट्स आपको पता है, मैथ्स, मेंटल एबिलिटी और लैंग्वेज, ठीक है, अपने लैंग्वेज है, तो इसमें कितना टाइम मैनेजमेंट बिल्कुल ध्यान रखना, किसको कितना समय देना है, ठीक है। इसमें होते हैं टोटल 40 क्वेश्चंस, यहाँ 20 क्वेश्चंस, यहाँ भी 20 क्वेश्चन, और दो घंटे को डिवाइड करना है, लेकिन मैथ्स में ज्यादा समय लगता है तो उस हिसाब से आपको डिसाइड करना पड़ेगा। जब आप model paper mock test solve करेंगे ना तो आपको खुद से आइडिया लगता जाएगा किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो पंद्रह दिनों में आपको देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर देखना है, model paper mock test solve आपको करना ही है, ठीक है। वेरी हार्ड मतलब जो बहुत ज्यादा हार्ड क्वेश्चन है उसकी तरफ एकदम भागना नहीं है, क्योंकि उससे और ज्यादा आप डिमोटिवेट होंगे कि लास्ट समय में आपको जितनी चीजें आती रहेंगी उसको भी भूल जाएंगे। इसीलिए नॉर्मल जिस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं, इसीलिए मैंने बोला ना प्रीवियस ईयर और चार नंबर का पेपर जरूर देखें और खेलना कूदना बंद कर दें। लास्ट के सात दिन में स्कूल अगर इंपॉर्टेंट नहीं है जाना तो स्कूल बिल्कुल आपको नहीं जाना है, ठीक है ना, ठीक है। चलिए, तो ये अच्छा आपको किसके लिए हो गया, नवोदय विद्यालय 2024 जो अभी exam होने वाला है 20 जनवरी को, ठीक है, अप्रोच आपको फॉलो करना है। साथ में बात करें ऑल इंडिया Sainik School, ठीक है, all India Sainik school entrance exam 2024, ठीक है। जो बच्चे सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे होंगे जो नवोदय विद्यालय और सैनिक स्कूल की दोनों की तैयारी करेंगे तो उनको स्ट्रेटेजी पता चली गई, ठीक है, पता चल गई, ठीक है। अब देखिए उन exam कब होने वाला, 28 जनवरी को, ठीक है, 28 जनवरी को होने वाला। कितने दिन बचे हुए हैं अभी, लगभग समझिए 23 दिन, ठीक है, 23 दिन समझिए, मतलब तीन हफ्ते, तीन वीक बचे हुए हैं। अब तीन वीक में आपको किस तरीके, अब देखिए बात करें अगर सैनिक स्कूल का उसका सिलेबस भी ज्यादा होता है, उसमें 125 क्वेश्चंस आपके आते हैं, 300 मार्क्स, ठीक है, 300 मार्क्स, और समय कितना होता है 2.5, मतलब ढाई घंटे का समय होता है। तो इसमें आपको टाइम मैनेजमेंट मैनेज करना है। मैथ्स, मैथ्स के कितने क्वेश्चन आते हैं आपके, मैथ्स के 50, जीआई के 25 क्वेश्चंस, ठीक है, जीके के 25, लैंग्वेज के 25, ठीक है, ये 125 क्वेश्चन 300 मार्क्स के लिए आपका पूछा जाता है। तो इसमें तो और ज्यादा टाइम मैनेज करना पड़ेगा, तो इसके लिए भी आपको क्या क्या जो स्ट्रेटेजी है उसको फॉलो करना है। देखिए सबसे पहले प्रीवियस ईयर सभी के जरूरी है, लास्ट समय में देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बिल्कुल जरूरी है। अभी सबसे ज्यादा जरूरी होंगे 2021, 22, 23, ठीक है, 21, 22, 23 के आपको जरूर देखना है, 2021, 2022 और 2023 के क्वेश्चन पेपर देखना, लास्ट तीन साल के आपको जरूर देखना। और देखेंगे तो उसका आपको घाटा नहीं होगा, फायदा ही होगा, लेकिन ये तीन ईयर के जरूर आपको कंपलसरी है। मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सीरीज, तो उससे आप देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए ये आपको तीन साल के पेपर देखिए किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। इसमें भी आपको मैं बताऊं तो जैसे इसमें था कि जो हार्ड क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या होता है, थोड़ा जो क्वेश्चन का लेवल होता है मैथ्स का थोड़ा हार्ड होता है, ठीक है। तो इसमें मैं आपको ऐसा नहीं बोलूंगा कि एकदम हार्ड क्वेश्चन, अगर किसी क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो किसी से पूछ लीजिए, उसके पीछे ऐसा ना करें आप लास्ट समय में कि नहीं मैं ही सॉल्व करके दिखाऊंगा। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो किसी से पूछ लीजिए, आपके बड़े होंगे, भाई होंगे, ठीक है, या सर होंगे आपके आसपास, उनसे पूछ लीजिए, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या हुआ, ये अप्रोच फॉलो करनी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको मैंने बता ही दिया, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मैंने बता दिया। और टाइम मैनेजमेंट तो आपको पता ही है क्या कि टाइम मैनेजमेंट सबसे ज्यादा जरूरी है। मैथ्स के 50 क्वेश्चन होते हैं इसमें, समझ लीजिए आप, 50 क्वेश्चन होते हैं, जी के जी आई के 25 25, लैंग्वेज के 25। अब इतने क्वेश्चन हैं तो टाइम मैनेज करना पड़ेगा किसको कितना समय। ये आप, मैं बता रहा हूं, अगर कोई बच्चा तैयारी कर रहा है सात महीने या एक साल से, अगर उसने model paper mock test solve नहीं किए, ठीक है, टाइमिंग के हिसाब से एकदम जैसे exam होता है, तो उसको बहुत ज्यादा दिक्कत होगी टाइम मैनेजमेंट की। क्वेश्चन तो सॉल्व कर लेगा, लेकिन टाइम मैनेजमेंट की दिक्कत ये होगी कि सही समय पे आप क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। मान के चलिए आपको 50 में पूरे 50 क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन आपने उसमें डेढ़ घंटे का समय लगा दिया मैथ्स में, ठीक है, तो बाकी तीन सब्जेक्ट आप एक घंटे में कर पाएंगे क्या? टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा ना कि हमको मैथ्स में एक घंटे का समय देना है, जीके में आधे घंटे का, लैंग्वेज में आधे घंटे का, जीआई और जो जीके में जीआई में आधा आधा घंटा, तीनों ऐसे मैनेज करना है। या फिर हमारी स्पीड मैथ्स में बहुत तेज है तो हम 45 मिनट में 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, आपके ऊपर डिपेंड करता है। या बहुत ज़्यादा स्लो है, हम जीके जीआई में तेज हैं, लैंग्वेज में हम क्या है तेज हैं, हम इन तीनों को 45 मिनट में कर लेंगे, उसको हम डेढ़ घंटे में भी करें तो हमारा हो जाएगा। ये सभी किससे आपको पता चलेगा, मॉक टेस्ट और मॉडल पेपर को ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करने में। क्योंकि बच्चों को क्या होती है, लास्ट समय में घबराहट होती है कि समझिए exam नजदीक है, हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है। नॉर्मल आप जो अभी आप मॉक टेस्ट और मॉडल मॉक टेस्ट सॉल्व कर रहे हैं आप समझिए वही आपका exam है। यहाँ आप 25 मॉक टेस्ट सॉल्व करेंगे, जब exam हॉल में जाएंगे तो आपका 26वां मॉक टेस्ट होगा। यही समझना है आपको, क्योंकि exam के प्रेशर में आपकी परफॉर्मेंस क्या होती है, बिगड़ जाती है। बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा होता है कि नॉर्मल वो लगातार बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, बहुत अच्छी रैंक लाते हैं, लेकिन क्या होता है exam के प्रेशर में जो आता है उनको वो भी भूल जाते हैं। इसलिए लास्ट समय प्रेशर बिल्कुल नहीं लेना है, नॉर्मल रूटीन रखिए, अच्छे से स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। ठंड बहुत है ना, तो आप सभी को अपने तबीयत स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है।
और नॉर्मल अभी खेलना कूदना अभी लास्ट समय में बंद कर दीजिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करना है आपको, ज़्यादा समय ऐसे मतलब एकदम दिन भर भी नहीं पढ़ते रहना है कि पूरा में दर्द होने लगेगा, मतलब नॉर्मल रूटीन रखिए, पढ़ने में ज़्यादा समय देना है आपको, बहुत ज़्यादा जितनी भी चीज़ है उसको रिवाइज करना है। जैसे नवोदय विद्यालय में भी जितने भी टॉपिक्स हैं उसको जल्दी से आप ऐसा कीजिए कि शॉर्ट में रिविजन कर लीजिए, ठीक है। नवोदय विद्यालय के रिवीजन के लिए तो रिवीजन बैच हमने लॉन्च किया था, क्रैश कोर्स। साथ में अगर नवोदय विद्यालय के इतने सारे टॉपिक्स हैं उनको आपको रिवाइज करना है तो मैथ्स के चैप्टर्स का नाम लिखिए, उसमें जो इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं उसके आपके लिए एक वीडियो हम अपलोड कर देंगे जो इंपॉर्टेंट फार्मूला वाली, ठीक है। तो उससे रिवाइज कर लीजिएगा फार्मूला का। साथ में जीके जीआई में जो चैप्टर्स होंगे, अब जैसे जीके में बहुत सारी चीज़ें आपको याद रखनी है तो उसको आपको जब मैंने पढ़ाया था तो आपको नोट कराया था कॉपी में कि जो जो इंपॉर्टेंट लग रहा है उसको नोट करते चलिए, तो उसका रिवाइज कर लीजिए लास्ट समय में, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, करंट अफेयर की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँ, एक लेकर आ जाऊंगा पूरे साल भर की एक ही साथ, ठीक है। तो उससे उस वीडियो से आपका करंट अफेयर हो जाएगा, ठीक है। उस वीडियो से आपका करंट अफेयर के क्वेश्चन हो जाएंगे। साथ में जितने क्वेश्चंस मिल रहे हैं उसकी लगातार आप सभी क्या है प्रैक्टिस कर दीजिए। खेलना कूदना अभी लास्ट में बंद कर दीजिए। स्कूल जाना लास्ट के, जैसे कि आपका exam 28 को है तो 20 तारीख के बाद अगर इंपॉर्टेंट ना हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट ना हो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर इंपॉर्टेंट है तो बिल्कुल जाइए, ठीक है। अगर नहीं हो तो आप लास्ट में 7 दिन अच्छे से पढ़ाई कीजिए, बिल्कुल अच्छे से मेहनत कीजिए, ठीक है। बिल्कुल रिलैक्स रहना है, नॉर्मल, ठीक है। अगर घबराएंगे तो फिर आपकी क्या होगी परफॉर्मेंस, exam की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है, क्योंकि जान रहे हैं आप इतना ज़्यादा कंपटीशन है, पाँच दो एक नंबर से ही रैंक ऊपर नीचे हो जाती है, किसी को जो मन पसंद मन पसंद का सैनिक स्कूल मिले ना मिले, इसीलिए आपको अच्छे से पढ़ना है, मेहनत करना है, इसी तरीके से आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो अब तैयारी आपको करनी कैसी है, करनी कैसी है, देखिए द्रोण स्कूल के जितने भी कोर्सेस हैं उस पर आपको 20% का ऑफ मिल जाएगा, 20% का डिस्काउंट चल रहा है exam तक, ठीक है। लिमिटेड ऑफर है, exam 20 coupon code apply करके आप द्रोण स्कूल के सभी बैचेस, सभी कोर्सेज पर 20% का डिस्काउंट पा सकते हैं, ठीक है। अगर नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए 50 मॉक टेस्ट है, अब देखिए अब एक मॉक टेस्ट मतलब समझिए एक आपका exam का पेपर, उसी तरीके से 50 मॉक टेस्ट है, 50 exam के पेपर, ठीक है। इसको जरूर सॉल्व करना है। 50 मॉक टेस्ट आपको देखिए 20% डिस्काउंट के साथ, यानी कि जो नौ सौ यहाँ पे दिख रहा है नौ सौ निन्यानवे रुपए प्राइस, वो आपको सात सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। तो आप सभी इनरोल कीजिए और डेली डेली मॉक टेस्ट दीजिए। अब देखिए 15 दिन बचे हैं, जिन बच्चों ने इनरोल नहीं किया तो डेली आपको 3 भी मॉक टेस्ट देना है, सुबह दीजिए, दोपहर में दीजिए, शाम को दीजिए। मेहनत करना है, क्योंकि अगर आपको एक सफलता चाहिए, आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपको मेहनत करनी होगी, ठीक है ना। तो मॉक टेस्ट आपको देना है, 25 मॉक टेस्ट है, जो बच्चे 50 मॉक टेस्ट नहीं कर पाएंगे 25 मॉक टेस्ट दीजिए, ठीक है। 25 मॉक टेस्ट देकर भी आप बहुत अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं। डेली आप दो दो मॉक टेस्ट देंगे तो आपकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन हो जाएगी। किस सब्जेक्ट में वीक है, किस में स्ट्रांग है आप, ठीक है। टाइम आप कितना टाइम लगा रहे हैं क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने। हमारे पास ऐसे कुछ बच्चे हैं जो हमेशा एक घंटे में ही पेपर सॉल्व कर लेते हैं और हमेशा उनके नंबर 95 से ऊपर ही आते हैं। बहुत अच्छे ढंग से बच्चे तैयारी करते हैं, ठीक है। और जो हम मॉक टेस्ट मॉडल पेपर जो तैयार करते हैं, समझिए जो लेवल होता है exam से उससे ऊपर ही होता है। मतलब उसमें अगर बच्चे अच्छा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो जो exam में जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो तो उसमें तो अच्छा परफॉर्म करने की गारंटी है, क्योंकि बहुत अच्छे से बच्चे सॉल्व करते हैं। ठीक है, exam से अच्छे लेवल का, मतलब exam में जो क्वेश्चन आते हैं उससे थोड़े हार्ड क्वेश्चन हम रखते हैं ताकि बच्चे उसको सॉल्व कर पा रहे हैं तो इसको तो बिल्कुल कर ही लेंगे। सिंपल क्वेश्चन भी रहते हैं, हार्ड भी रहते हैं, मिक्स रहता है जैसा आपके exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप उस तरीके से तैयारी कर सकते हैं। मॉक टेस्ट नवोदय विद्यालय की यहाँ पे बात हो रही है। साथ में रिविजन करना चाहते हैं, मैंने आपको बताया रिविजन बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे समझिए क्विक रिविजन, बहुत ही जल्दी बहुत ही कम समय में अगर कंप्लीट रिविजन करना चाहते हैं नवोदय विद्यालय का मेंटल एबिलिटी, लैंग्वेज, मैथ्स, तो उसके लिए क्रैश कोर्स में जरूरी नहीं। सभी कोर्सेज में मैंने क्या बताया आपको 20% का डिस्काउंट चल रहा है। यहां नौ सौ निन्यानवे रुपए की जगह आपको सात सौ निन्यानवे रुपए में क्रैश कोर्स मिल जाएगा। ठीक है, आपको मैं नहीं बोलूंगा बिल्कुल कि आप लास्ट समय में बैच लीजिए, ठीक है, नवोदय अल्फा बैच लीजिए, सैनिक अल्फा बैच लीजिए, इसकी आपको जरूरत नहीं, क्योंकि लास्ट के पंद्रह दिन में आप नहीं पढ़ पाएंगे, मैं आपको खुद बता रहा हूं। ठीक है, तो लास्ट के पंद्रह दिन में आपको जरूरी है रिवीजन बैच, ठीक है, मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट, इन सभी से अच्छे से तैयारी होगी, क्योंकि लास्ट के पंद्रह दिन में आप पूरा सिलेबस ही कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, तो आपको कोर्स लेने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। ज्यादा क्या जरूरत है आपको, मॉक टेस्ट, मॉडल पेपर, ये सभी चीजों में इनरोल करने की जरूरत है ताकि प्रैक्टिस कर सके और exam में सफलता हासिल कर सके। देखिए पचास मॉडल पेपर भी मिल जाएंगे, इसमें आपको वीडियो सॉल्यूशन भी मिल जाएगा मॉडल पेपर के साथ। जैसे कि आपने मॉडल पेपर सॉल्व किया, घड़ी लेके बैठी, जैसे मॉक टेस्ट में तो घड़ी की सुई टिक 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 चलती रहती है, लेकिन मॉडल पेपर में तो आपको खुद से ईमानदार होना पड़ेगा। ठीक है, घड़ी दो घंटे का समय दीजिए, दो घंटे देखिए, दो घंटे से ज्यादा सम, मतलब आपको समय नहीं लेना है। ठीक है, और जो को और इसके बाद आंसर की मिलेगी, उससे आंसर की से मिलाई, कौन से आंसर आपके सही हो रहे हैं। मान के चलिए दो आंसर गलत हो रहे हैं तो वही उन्हीं दो आंसर को देखिए कि कौन कौन से हमारे जो क्वेश्चन है गलत हो रहे हैं, उनका ही सॉल्यूशन देखिए और आगे बढ़िए। ऐसा नहीं कि पूरे अस्सी क्वेश्चन जो आते हैं नवोदय विद्यालय में उसके सॉल्यूशन देखना, ऐसा नहीं ना। ठीक है, चलिए समय हमको बचाना है, जो चीज नहीं आ रहा वही देखना है। उसी प्रकार सैनिक स्कूल की बात करें तो सैनिक स्कूल की बहुत ही बेहतरीन मॉक टेस्ट तैयार किए गए हैं, पच्चीस हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध है द्रोण स्कूल के ऐप में। इसमें भी आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आप इसमें भी इनरोल करके बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको करना क्या है, प्ले स्टोर पे जाके द्रोण स्कूल का ऐप इंस्टॉल करना है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको लॉगिन नॉर्मल कीजिए, सभी बैचेस दिख जाएंगे आपको। ठीक है, जिसमें भी आप तैयारी करें हो, Navodaya Vidyalaya, Sainik school, mock test चाहिए हो या मॉडल पेपर या रिवीजन बैच, उसमें आप क्लिक करके इनरोल कर सकते हैं। बीस परसेंट का ऑफ चल रहा है। अगर कोई दिक्कत आए, कोई परेशानी कोर्स से रिलेटेड, तो आप हमारे helpline number six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, साथ में द्रोण स्कूल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर लें ताकि जितने भी नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आपके पास आ जाए। और द्रोण स्कूल के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को आप सभी ज्वाइन कर लीजिए, वहां नोटिफिकेशन सबसे पहले शेयर किए जाते हैं। ठीक है, तो लास्ट के पंद्रह दिनों में आपको किस तरीके से तैयारी करनी है, ज्यादा से ज्यादा रिवीजन पे ध्यान देना है, मैंने आपको बोला। ठीक है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, खेलना कूदना थोड़ा बंद कर दीजिए, लास्ट समय में स्कूल नहीं जाएंगे तो भी चलेगा, अच्छे से तैयारी कीजिए। ठीक है, और ज्यादा हार्ड चीजों की तरफ ना भागे, ज्यादा हार्ड क्वेश्चंस के पीछे ना भागे कि मैं ही सॉल्व करूंगा।
ठीक है, किसी से पूछ लीजिए, अगर नहीं बन रहा है तो तुरंत बता दें ताकि सॉल्व हो जाए, ठीक है। और अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस की बस प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, उसको वापस ना कीजिए, ठीक है। और फॉर्मूला से रिलेटेड वीडियो हो गया आपका, सैनिक स्कूल के लिए करंट अफेयर की पूरी वीडियो हो गई, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होगा, ये हम आपके लिए लेकर यूट्यूब चैनल पर आते रहेंगे। तो आप सभी जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि नोटिफिकेशन आ जाए कि कौन सा वीडियो कब आया है और देखकर आप सबसे पहले बहुत ही बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सके, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप सभी को बताना है कि किस आपको वीडियो कैसा लगा, अपने सभी दोस्तों भाई बंधुओं को वीडियो शेयर करना है जो भी सैनिक स्कूल और नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ।